तो ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जो कि हमें इस कोर्स में करनी है। फाइनाइट ऑटोमेटा दो तरह के हैं, विद आउटपुट और विदाउट आउटपुट। विद आउटपुट में हमारे पास दो तरह के हैं, मूरे मशीन और मीले मशीन। और विदाउट आउटपुट में हमारे पास हैं तीन तरह के, N F A, D F A और एप्सिलॉन एन एफ ए। सबकी पावर सेम है, मूरे को मीले में कन्वर्ट कर सकते हैं, मीले को मूरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से एन एफ ए को डी एफ ए में, डी एफ ए को एन एफ ए में, एप्सिलॉन एन एफ ए को एन एफ ए में। तो इन सबकी पावर आपस में क्या है, सेम है। फिर इसके बाद एक टॉपिक आता है, वो ये होता है कि किसी भी रेगुलर लैंग्वेज को आप मैथमेटिकली जो रिप्रेजेंट करते हैं तो वो कहलाती है रेगुलर एक्सप्रेशन। ये भी हमारा एक टॉपिक है। अगर आपने रेगुलर एक्सप्रेशन बना ली तो आप किसी भी लैंग्वेज का डी एफ ए बहुत आराम से बना सकते हैं। आपने अगर रेगुलर एक्सप्रेशन बना ली तो किसी भी लैंग्वेज का आप डी एफ ए बहुत आराम से बना सकते हैं। Is it clear? Delete कर दूं ये? कोई सवाल है बेटा तो यहाँ पूछ लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। कोई सवाल है तो बेटा यहाँ पूछ लीजिए, कोई भी और सवाल हो, ज़रूरी नहीं कोर्स से मुतालिक, कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। हाँ मैं उस पर आऊँगा बेटा, मैं ज़रा एक एग्जाम्पल करवा दूँ तो फिर एप्लीकेशन पे आऊँगा। अभी मैं आपको बता नहीं सकता, मतलब अभी मैं आपको बताऊंगा तो आपकी समझ में नहीं आएगा, तो एक एग्जाम्पल ज़रा कर लें तो फिर मैं इसकी एप्लीकेशन पे आऊँगा, बिल्कुल आऊँगा, ठीक है। जितने भी पैटर्न रिकग्निशन के प्रॉब्लम्स होती हैं वो इससे सॉल्व हो सकती हैं। जितनी भी आ, मैं आपको एग्जाम्पल इस तरह से देता हूँ, एक मिनट रुक जाइएगा ज़रा। फ़र्ज़ करें मैं आपको एक डॉक्यूमेंट दूँ, अब गौर से सुनिएगा, आपने एप्लीकेशन की बात की है, सब लोग सुनिएगा। फ़र्ज़ करें मैं आपको एक डॉक्यूमेंट दूँ, दोबारा से मैं एक एग्जाम्पल को चेंज कर रहा हूँ और मैं आपसे बोलूँ कि इस डॉक्यूमेंट में जितने भी नाउन है, नाउन वो ज़रा एक एल्गोरिथम लिख दें और वो नाउन जो है वो रिकग्नाइज हो जाए। क्या बोला है? नाउन। अब मैंने वो नहीं बोला दो वोवल्स, मैंने क्या बोला? नाउन। तो आपकी लॉजिक क्या होगी? थोड़ा बहुत तो आपको कोड आता होगा, आपकी लॉजिक क्या होगी? आप किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर ऑटोमेटिक तरीके से वर्ड इनपुट देंगे और आपका डॉक्यूमेंट, आपका एल्गोरिथम कोई मेथड यूज करके, कोई भी तरीका यूज करके आपको रिकग्नाइज करके बताए कि भाई ये चीज़ नाउन है और ये चीज़ नाउन नहीं है। क्या लॉजिक होगी बेटा आपकी? वो सब कुछ लूप वूप लगा देंगे, सब कुछ हो जाएगा, एक एक सब सब कोड हो गया, सही है, और आपने सारा कोड कर लिया। अब एक वर्ड आपके पास आता है, आपके कोड के पास वर्ड, आपने उसको कंप्यूटर ने डिसाइड करना है कि ये जो चीज़ है ये नाउन है या नहीं है, कैसे पता चलेगा? सवाल ये है।
सवाल ये है कि कैसे पता चलेगा? अरे ये फेल सब हो जाएगा, ये तो बहुत बच्चों वाली बात है ना जो आप लोग कर रहे हैं। कैसे पता चलेगा क्या दुनिया में जो नाउन्स हैं वो कितने हैं? कैसे बता सकते हैं आप दुनिया में कितने नाउन्स हैं? कैसे बताएंगे बेटा वर्दा? डॉट डेटा सेट कैसे प्रोवाइड करेंगे? मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, फिर रिपीट कर रहा हूँ। ये एक स्टूडेंट का नाम लिखा हुआ है आसम, ये मैंने आज से पहले नहीं सुना था। यही नाम है ना आपका बेटा आसम? आसम नाम है इनका, ठीक है, आसम नाम है ना। तो मैंने आज से पहले ये नाम नहीं सुना था, तो ये भी तो एक नाउन है, ये भी एक नाउन है ना। क्रिस्टोफर, ये भी एक नाउन है। अल्फ्रेड, ये भी एक नाउन है। आसाम, अच्छा आसाम, आसाम नाम है इनका, ठीक है। तो ये जो आसाम है, चलो ये तो मैंने खैर सुना था, लेकिन फर्ज करें कोई ऐसा नाम जो मैंने आज तक सुना ही नहीं, वो भी तो नाउन है, ऐसा है ना। तो नाउन तो पता नहीं इनफाइनाइट है। मेरा पॉइंट समझने की कोशिश कीजिएगा, नाउन तो इनफाइनाइट है। इनफाइनाइट का मतलब क्या है कि हम उसको काउंट ही नहीं कर पाएंगे। हर चीज नाउन है, हर शहर का नाम, अजीब अजीब से शहर के नाम है, अजीब अजीब से चीज़ों के नाम है, अजीब अजीब से लोगों के नाम होते हैं, हमें तो नहीं पता। हर चीज़ नाउन है। आईफोन भी एक नाउन है, आईफोन भी एक नाउन है, ऐसा है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे डेटा सेट के अंदर वर्दा, जो आपने बोला था डेटा सेट या जो लोग लूप वाले बात कर रहे थे, हमें कैसे पता चलेगा कि डेटा सेट के अंदर कोई इतने सारे लोग प्रोवाइड कर दें? भाई देखें, आपकी क्लास में तीस लोग हैं, मैं एक डेटा सेट बनाऊं, उन तीस लोगों से मैच हो हर वर्ड, और मैं बोल दूं भाई अगर ये वर्ड से मैच हो जाए तो ये नाउन है, अदरवाइज नहीं है। लेकिन तीस लोग हैं आप, फर्ज करें आपकी क्लास में इनफाइनाइट लोग हों, तो कैसे डिसाइड करूंगा मैं कि आने वाली चीज़ नाउन है या नहीं है? और आप नहीं बैठे हुए, इंसान नहीं बैठा हुआ, मशीन बैठी हुई है, मशीन कोडिंग के जरिए बता रही है। तो इसका जवाब है ऑटोमेटा। ऑटोमेटा एक ऐसी मशीन बनाएगा जो कि वर्ड को इनपुट लेगी और वर्ड को इनपुट लेने के बाद आपको बताएगी कि गिवन थिंग नाउन है या नहीं है। नाउन जो होती है ना, नाउन, उसकी एक लैंग्वेज है। अच्छा मुझे बताइए, प्रोग्रामिंग आती है आप सबको? आप सबको ये पता, थोड़ी बहुत तो आती होगी, आप सबको ये पता है कि जो वेरिएबल होता है वो क्या होता है, ऐसा है? वेरिएबल क्या होता है आप सबको पता है बात, ठीक है ना। जो वेरिएबल होता है, आपके टीचर ने जिसने भी आपको पढ़ाया था उसने आपको बताया था कि वेरिएबल डिफाइन करते हुए आप किन चीज़ों का ख्याल रखते हैं। आपके टीचर ने आपको ये बताया था कि वेरिएबल डिफाइन करते हुए आप किन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, ठीक है। ये वेरिएबल लिख रहा था मैं, मेमोरी लोकेशन, कीवर्ड ना हो, ठीक है। फातिमा कह रही है कीवर्ड ना हो, बिल्कुल सही बात है कि वेरिएबल डिफाइन करते हुए एक पहली चीज़ ये होती है कि वो कीवर्ड ना हो। और क्या पॉइंट होता है?
लीगल और इलीगल, क्या मतलब है इसका? और कोई बात बताए ना, आपकी टीचर ने आपको वेरिएबल डिफाइन करते हुए, नहीं नहीं बेटा, वेरिएबल वो जो इंटीजर फ्लोट करेक्टर के आगे डिफाइन करते हैं आप, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। बिल्कुल ऐसा ही, एक तो ये बात हो गई बेटा, और भी कोई बात होती है या सिर्फ यही होती है कि कीवर्ड ना हो बाकी सब कुछ हो सकता है? क्या ये वेरिएबल हो सकता है? क्या ये वेरिएबल हो सकता है? क्यों भाई, क्यों क्यों मना कर रहे हो? क्यों मना कर रहे हो? ये वेरिएबल हो सकता है या नहीं हो सकता? जवाब चाहिए मुझे। नंबर से स्टार्ट है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट भी ऐड करें ना बेटा, फातिमा और अदनान, ये भी तो बताया मुझे कि नंबर से स्टार्ट नहीं हो सकता, सही है। इसका मतलब है कीवर्ड ना हो, नंबर से स्टार्ट ना हो, दो बातें हो गई। और कोई बात है? और कोई बात है क्या सिर्फ ये दो चीजें हैं? स्पेशल करेक्टर नहीं आ सकते, बिल्कुल सही है, वंडरफुल। और कोई बात? और भी रूल्स हैं, बता दें जो जो याद है आपको। सही है, certain character that you can use, सही है, समझ में आ गई बात। और कोई एक आध चीज रहती है, बस एक आध चीज रहती है, बाकी सब कुछ हो गया। एक आध चीज मिस कर रहे हैं बस आप लोग। क्या ये हो सकता है? स्पेस नहीं होता, ठीक है, वरदा ने बताया स्पेस नहीं होता, स्पेस नहीं होता, बस ये चीज सुनना चाह रहा था मैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कीवर्ड ना हो, कीवर्ड ना हो, स्पेस ना हो, सर नंबर से स्टार्ट ना हो, डेफिनेटली स्पेशल कैरेक्टर ना हो, ये तमाम चीजें आपने मुझे बता दी, सही है। अभी क्लास शुरू हुई थी, मैंने आपसे एक सवाल करवाया था कि एक ऐसा कोड लिखें जिसमें वो वर्ड इनपुट ले और बता दे कि इसके अंदर कम से कम दो वॉवल्स हैं या नहीं है, ऐसा ही है? बताया था ना ये बात कि वो करेक्टर इनपुट ले और ये बता दे कि भाई इसके अंदर दो वॉवल्स हैं कम से कम या नहीं। मैंने आपको एक लॉजिक बता दी थी, अब मैं आपको चार लॉजिक बता रहा हूँ। हर करेक्टर इनपुट लो, हर वर्ड इनपुट लो और उस वर्ड के अंदर चेक करो कि वो नंबर से स्टार्ट तो नहीं हो रहा, क्या वो उसमें नंबर में, क्या उस वो नंबर से स्टार्ट हो रहा है, क्या उसमें स्पेस तो नहीं है, क्या वो किसी कीवर्ड से तो मैच नहीं कर रहा, क्या उसमें कोई स्पेशल कैरेक्टर तो नहीं है। अगर उसमें ये चारों चीजें नहीं है तो आप क्या कहेंगे, ये वेरिएबल है या नहीं है? क्या कहेंगे आप? आप कहेंगे ये वेरिएबल है। समझ में आ रही है बात? तो you need, you don't need to build an data set, you don't need to build a data set. आपको कोई डेटा सेट बनाने की जरूरत नहीं है बेटा। आपने अपने वेरिएबल के अंदर क्या देखा?
आपने अपने वेरिएबल के अंदर कोई चीज ऐसी देखी जो कि दूसरों से उसको अलग करती है। आपने जरूरी नहीं एक चीज हो, आपने चार चीजें निकाली, आपने बोला सर वेरिएबल के अंदर तो ये चार चीजें होती हैं जो कि दूसरों में नहीं होती। बस आपने क्या किया, इसके लिए कोड लिख दिया, मशीन बना दी। मशीन का नाम क्या है? Finite automata. मशीन का नाम क्या है? Finite automata. समझ में आ रही है मेरी बात? अब कहीं पर भी आपने इसमें ये नहीं बोला कि सर नंबर शुरू में नहीं आएगा तो क्या बाद में आएगा? डेफिनेटली बाद में अलाउ है नंबर, डेफिनेटली आपका नंबर बाद में अलाउ है। मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है बेटा? डेफिनेटली आपका नंबर बाद में अलाउ है। तो इसी तरीके से नाउन, नाउन के लिए भी आप बता दें नाउन क्या होता है भाई, वो मैं बता दूंगा बेटा मशीन बनाने का तरीका। अभी ना आप ये सोचो कि सिर्फ आप मेरी बातें सुन रहे हो, कुछ भी समझ नहीं रहे, सिर्फ सुन रहे हो, मतलब मैं कोई टॉपिक नहीं पढ़ा रहा आपको। जब मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा ना तो आपको पता चलेगा कि मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, ठीक है? जब मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि आपको टॉपिक पढ़ाया जा रहा है। अभी आपको टॉपिक नहीं पढ़ाया जा रहा, आपसे सिर्फ डिस्कशन हो रही है। ये कोर्स जब तक बेस नहीं क्रिएट होगी मैं डायरेक्ट स्टार्ट नहीं कर सकता। मेरी बात समझ में आ रही है? आपको पता ही नहीं है कि आप ये कोर्स क्यों पढ़ रहे हैं, फायदा क्या? सही है? तो पहले आपको ये पता चल जाए कि आप ये कोर्स क्यों पढ़ रहे हैं, इसीलिए मैं आपसे सवाल जवाब कर रहा हूँ। पॉइंट समझ में आ रहा है सबके? तो आपको जो भी लैंग्वेज गिवन हो उस लैंग्वेज के अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज होती है जो कि उसे दूसरों से डिफरेंशिएट करती है, सही है? अब लैंग्वेज क्या होती है मैं अभी उस पर आता हूँ, लेकिन अभी आपने बोला सर वेरिएबल ये होता है, तो वेरिएबल के लिए आपने चार चीजें बताई मुझे कि सर ये नहीं होता, ये नहीं होता, ये नहीं होता, ये नहीं होता। मैंने कहा बस ये लैंग्वेज है कि हर वो चीज वेरिएबल है जो नंबर से स्टार्ट ना हो रही हो, साथ साथ उसमें स्पेस ना आता हो, साथ साथ उसमें स्पेशल कैरेक्टर ना आते हो, साथ साथ उसमें, साथ साथ उसमें व्हाट, चौथा पॉइंट क्या था? स्पेस ना हो, स्पेशल कैरेक्टर ना हो, नंबर से स्टार्ट ना हो और कीवर्ड ना हो। ये चार पॉइंट थे, ठीक है ना? ये चार पॉइंट थे। तो बस अगर इन चार पॉइंट पे वो चीज पूरी उतर रही है तो आप कह देंगे वो वेरिएबल है। तो इसी तरीके से लैंग्वेज क्या है? लैंग्वेज बेसिकली क्या है? लैंग्वेज एक, एक कंडीशन है जिसमें कुछ पर्टिकुलर, कुछ पर्टिकुलर या बहुत सारे पर्टिकुलर वर्ड्स आ सकते हैं। अब मैं आपसे एक लैंग्वेज लिख रहा हूँ, जरा गौर से देखिएगा, मेरी हेल्प कीजिएगा कि आपकी समझ में क्या आ रहा है। All strings starts with A, लेकिन इससे पहले मैं एक चीज ऐड कर रहा हूं, write a language over A comma B in which all string starts with A. अब ये जो मैंने चीज लिखी है बेटा, ये जो मैंने चीज लिखी है, जरा मैं नीचे वाली चीजें इरेज कर दूं।
मैंने एक लैंग्वेज लिखी है, ये एक लैंग्वेज कहलाएगी। यहाँ पर लैंग्वेज का मतलब उर्दू, इंग्लिश या बंगाली या मलयालम या पश्तो लैंग्वेज की बात नहीं हो रही। या लैंग्वेज क्या होती है? लैंग्वेज होती है बेसिकली एक कंडीशन जो कि एक सिनेरियो में गिवन होता है। अब मैंने लिखा कि एक लैंग्वेज लिखनी है आपने किस पे, जो जिसमें सिर्फ ए या बी आते हो, जिसमें सिर्फ क्या आते हो, ए या बी। मैंने कहा write a language over A comma B. इसका ओवर का मतलब क्या है? सिर्फ उसमें ए बी आते हो और कुछ ना आता हो। Is it clear? इसका मतलब है हमारी लैंग्वेज के अंदर ए से लेके जेड तक अलाउ नहीं है, सिर्फ क्या अलाउ है, ए और बी। पॉइंट समझ में आ रहा है? ये ए से जेड तक क्यों नहीं लिया? हम अपने काम को कम करना चाह रहे हैं। ए से जेड तक क्यों नहीं लिया? हम अपने काम को करना, कम करना चाह रहे हैं। तो ये जो मैंने ओवर ए कॉमा बी किया है, इसको कहते हैं सिग्मा। क्या कहते हैं? सिग्मा। सिग्मा का सिंबल ये है, जो सिग्मा का सिंबल ये है। अगेन मैं नेक्स्ट क्लास से बोर्ड पे पढ़ाऊंगा आपको तो चीजें सही हो जाएंगी इंशाल्लाह। सिग्मा का सिंबल ये है, ये सिग्मा कहलाता है। सिग्मा क्या कहलाता है? जिस पे आपकी लैंग्वेज बनी हुई है, या आसान अल्फाज में वो कहलाते हैं अल्फाबेट्स, ठीक है, अल्फाबेट्स कहलाते हैं। सिग्मा का मतलब होता है अल्फाबेट। आपकी लैंग्वेज जिन अल्फाबेट्स पे बनी हुई है वो आपको पता होने चाहिए। हमारी इंग्लिश लैंग्वेज किस अल्फाबेट पे बनी हुई है? हमारी इंग्लिश लैंग्वेज किस अल्फाबेट पे बनी हुई है? हमारी इंग्लिश लैंग्वेज किन अल्फाबेट्स पे बनी हुई है? अगर मैं प्रॉपर लिखूं ना बेटा तो ये आंसर है। देखें अगर मैं इंग्लिश लैंग्वेज की बात करूं तो ये आंसर है ए जेड, ए जेड, कैपिटल भी है स्मॉल भी है, फिर आप जीरो नाइन भी कह लो, मतलब वो तो चलो काउंटिंग के बाद आ गई, लेकिन स्मॉल भी आते हैं कैपिटल भी आते हैं, तो स्मॉल और कैपिटल अलग अलग है इसके अंदर। तो मैंने अभी सिर्फ क्या यूज किया है, ए कॉमा बी। मैंने अभी सिर्फ क्या यूज किया है, ए कॉमा बी। अब मैंने आपसे कहा in which all string starts with है, तो देखिएगा जरा, अब मैं इस लैंग्वेज के मेंबर्स लिख रहा हूं। इस लैंग्वेज का पहला मेंबर कौन सा होगा आपके ख्याल में? मैंने कहा कि हर वो स्ट्रिंग जो कि ए से स्टार्ट होता हो इस लैंग्वेज का मेंबर है। जी, सबसे छोटा मेंबर क्या होगा, कोई बता सकता है? ए, गुड गुड, ठीक है। ये किससे स्टार्ट हो रहा है? ए से स्टार्ट हो रहा है। दोबारा सुनिए मेरी बात अगर समझ में नहीं आई। आपकी लैंग्वेज में सिर्फ ए और बी अलाउ हैं, ए और बी अलाउ हैं, सी अलाउ नहीं है, डी अलाउ नहीं है, कुछ भी अलाउ नहीं है, और आपने हर वो स्ट्रिंग लिखना है जो कि ए से स्टार्ट होता हो। समझ में आ गई बात? तो दूसरा मेंबर क्या होगा? एनीवन? बी तो बेटा ए से स्टार्ट नहीं हो रहा। रयान, अदनान, बी तो ए से स्टार्ट नहीं हो रहा, वरदा नहीं, ए बी। देखें ये सब देख रहे हैं आप किससे स्टार्ट हो रही है, किससे स्टार्ट हो रही है सारे, किससे स्टार्ट हो रही है, ए से स्टार्ट हो रहे हैं। ये डॉट डॉट का मतलब क्या है, ये कंटिन्यूअस से चले आ रहा है, इसमें ये नहीं आ सकता। ये इसके मेंबर हो गए, और ये जो मैं लिख रहा हूँ ये इसके मेंबर नहीं है। कौन कौन, ये देखिएगा, बी इसका मेंबर नहीं है, बी ए इसका मेंबर नहीं है, बी बी इसका मेंबर नहीं है, B B B, B A B, ये कोई भी इसका मेंबर नहीं है। Is it clear? तो जो मैंने ऊपर लाइन लिखी है उसके ये तमाम मेंबर हैं और ये उसके मेंबर नहीं है। Is it clear? Is it clear? Language क्या होती है? लैंग्वेज होती है कंडीशन जो आपको बता दी जाती है। अब अगर मैं लिख दूं इसमें ए बी सी कि भाई आपकी लैंग्वेज किस पे बनी हुई है, ए बी सी, तो इसमें सी भी आ सकता है, लेकिन लॉजिक क्या है कि ए। अब एक और लैंग्वेज लिखते हैं हम आपकी आसानी के लिए, ये देखिएगा ताकि आपको एक चीज और क्लियर। Write a language over A comma B in which all strings of length is equal to 2। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपने एक लैंग्वेज लिखनी है ए कॉमा बी पे जिसमें हर स्ट्रिंग की लेंथ एग्जैक्टली 2 हो, एग्जैक्टली 2 हो। तो अब मैं इसके मेंबर लिखूं तो कोई मुझे बता सकता है इसका पहला मेंबर कौन सा होगा बेटा? गुड, ए ए, सही है। दूसरा क्या होगा? ए बी। तीसरा क्या होगा? बी। और चौथा क्या होगा? B B. Wonderful, point समझ में आ गया ये? अब इसमें 4 के अलावा पांचवा कोई नहीं है, क्यों? क्योंकि आपकी लैंग्वेज में जो दो दो मेंबर हैं वो कितने, सिर्फ ए और बी। अब अगर मैं कहूँ कि इसमें जो लोग नहीं हैं वो कौन कौन है, तो वो तो आपको ऐसा भी बता दें। आप बोले सर इसमें तो बहुत सारे हैं जो नहीं हैं, सर इसमें तो ए भी नहीं आ सकता, बी भी नहीं आ सकता, ए ए भी नहीं आ सकता, बी बी मतलब बी ए बी नहीं आ सकता, बी बी, कोई सा भी मेंबर है जो इसमें अलाउ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मैंने जो डॉट डॉट लगाए, इस डॉट डॉट का मतलब क्या है ऊपर वाले में? इसका मतलब है ये लैंग्वेज सिर्फ इन पे मुश्तमिल नहीं है, ये और मजीद चल रही है, लेकिन चूंकि बहुत सारे मेंबर हैं तो हम सब नहीं लिख सकते। पॉइंट समझ में आ गया? हाँ उस पर आ रहा हूँ बेटा, आ रहा हूँ, नहीं उस पर आ रहा हूँ। पॉइंट समझ में आ गया ये कि ये लैंग्वेज इनफाइनाइट लैंग्वेज है। ये लैंग्वेज क्या है? इनफाइनाइट। लेकिन ये जो नीचे वाली लैंग्वेज है जिसमें हमारे पास टोटल मेंबर क्या है? 4, ये फाइनाइट लैंग्वेज है। सही?
समझ में आ गई बात? समझ में आई बात? तो लैंग्वेज भी दो तरह की होती है, एक होती है इनफाइनाइट लैंग्वेज, एक होती है फाइनाइट लैंग्वेज। लैंग्वेज भी दो तरह की होती है, एक होती है इनफाइनाइट लैंग्वेज, एक होती है फाइनाइट लैंग्वेज। सही? ठीक है। अब सवाल यह है कि भाई देखें, अब एक लैंग्वेज है इनफाइनाइट, मैं आपसे बोलूं कि भाई एक ऑटोमेटा बनाइए, आप एक ऑटोमेटा बनाइए जो कि मतलब एक मशीन बनाइए ऐसी जो कि मुझे बता दे कि भाई आ, क्या बता दे, ये बता दे कि ये जो लैंग्वेज है इस लैंग्वेज के लिए एक मशीन बना दें। तो आप बोलेंगे सर मशीन मशीन क्यों बना रहे हैं, नीचे वाली लैंग्वेज, मैं इन लैंग्वेज को नाम असाइन कर रहा हूँ, ये पहले वाली लैंग्वेज को कह रहा हूँ लैंग्वेज वन और ये दूसरी वाली लैंग्वेज को कह रहा हूँ लैंग्वेज टू। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि भाई लैंग्वेज टू के लिए एक मशीन बना दें। तो आप बोलेंगे सर मशीन वशीन की झंझट में क्यों पड़ रहे हैं, एक सिंपल सा प्रोग्राम लिखें, एक सिंपल सा प्रोग्राम लिखें if else का और इस एरे में सर्च कर लें। मैंने आपको एक, मैंने आपको एक मेंबर दिया, मैंने कहा मुझे बताइए ए ए इस लैंग्वेज से बिलोंग करता है या नहीं करता, तो आप क्या करेंगे? मैंने आपसे कहा मुझे बताइए ये ए ए इस लैंग्वेज से बिलोंग करता है या नहीं करता, तो आप क्या करेंगे? सिंपल सिंपल क्या करेंगे आप? मैंने कहा कि मुझे कंपेयर करेंगे, सिंपल एक if else लगा के एरे में, एरे में से एक एक करके मेंबर उठा के इसको कंपेयर करते रहेंगे। सिंपल है ना बात? और जहां मिल जाएगा आप बोल देंगे यस। फर्ज करें मैंने आपको बोला कि बताइए ट्रिपल ए लैंग्वेज से बिलोंग करता है नहीं करता, मैं बोलूं ट्रिपल ए, अरे बेटा ये एरे है ना, इस एरे में आप क्या करेंगे, डबल ए को सर्च कर लेंगे, जहां पर पड़ा हुआ होगा, अगर पड़ा हुआ होगा तो आप कह देंगे यस, अगर कहीं पर भी नहीं पड़ा होगा तो आप कह देंगे नो। ऐसा ही है ना भाई। मैं आपकी क्लास में गया और मैंने बोला उसामा नाम का कोई स्टूडेंट है, जैसे उसामा बैठे हुए हैं, तो मैं आपकी सारी क्लासरूम में ढूंढना शुरू करूंगा एक एक करके, आप लोगों से एक एक करके पूछूंगा आपका नाम उसामा है, आपका नाम उसामा है, आपका नाम उसामा है। जहां मुझे उसामा मिलेंगे मैं बाहर आके एचओडी को बोलूंगा भाई उसामा उस क्लास में मौजूद है। सिंपल पॉइंट समझ में आ रहा है? मैंने क्या किया, मैं क्लास में गया, मैंने एक एक स्टूडेंट से पूछा, ये पहला स्टूडेंट, ये दूसरा स्टूडेंट, फर्ज करें मुझे इसको ढूंढना था बीबी को, तो मैं इधर गया, इससे पूछा भाई, इससे पूछा, इससे पूछा, इससे पूछा, इसने बोला भाई मैं मौजूद हूँ, मैंने बोल दिया यस। मुझे जवाब क्या देना है, सिर्फ यस। मुझे आंसर क्या करना है, हाँ या ना। मेरा सवाल क्या था कि क्या ये बी बी इस लैंग्वेज से बिलोंग करता है या नहीं करता। सवाल क्या है, क्या, तो उसका मतलब है जवाब होगा हाँ या ना। सवाल है कि क्या ये बिलोंग करता है, तो आपका जवाब होगा हाँ या ना, और कोई जवाब नहीं है। ये पॉइंट समझ में आ गया जी? नेहा।
ये पॉइंट समझ में आ गया बेटा? जी कहाँ चले गए? ठीक है, तो ये जो चीज आपसे पूछी गई ये पूछी गई यस या नो, सही है। अब आगे बढ़ते हैं। अब आपसे पूछा जाता है कि फर्ज करें भाई आपसे बी बी नहीं पूछा जा रहा, पूछा जा रहा है ए बी है। आपने इसको भी सर्च किया, ये इससे मैच नहीं हुआ, इससे मैच नहीं हुआ, इससे मैच नहीं हुआ, इससे मैच नहीं हुआ। आपने बोला सर ये तो सिस्टम में मौजूद ही नहीं है, it's okay. लेकिन फर्ज कीजिए मैं इधर आता हूँ और मैं यहाँ पर आके आपसे पूछता हूँ बताइए, सॉरी इधर आता हूँ ऊपर वाले में, और आपसे पूछता हूँ बताइए ए ए ए मौजूद है। आप सर्च करेंगे, चूंकि ये एक इनफाइनाइट ग्रुप है आपको कभी ना कभी ये मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पर आंसर मौजूद है। ऐसा ही है ना, आप एक ऐसा वर्ड ढूंढ रहे हैं जो ए से स्टार्ट हुआ, आपको कभी ना कभी ये मिल जाएगा अगर आप सिंपल सर्चिंग कर रहे हैं। लेकिन फर्ज करें मैं आपसे ये ढूंढने को बोल दूं बी, और आप सर्चिंग कर रहे हैं, आप आएंगे इसको यहाँ ढूंढेंगे, यहाँ ढूंढेंगे, यहाँ ढूंढेंगे, यहाँ। ये लैंग्वेज क्या थी बेटा? एल वन लैंग्वेज क्या थी? एल वन लैंग्वेज क्या थी? एल वन लैंग्वेज थी इनफाइनाइट लैंग्वेज, ठीक है। तो इनफाइनाइट लैंग्वेज का मतलब क्या है कि ये एरे चलता रहेगा, आप बी को सर्च करते रहेंगे वो नहीं मिलेगा, लेकिन ये एरे चलता रहेगा। आप बी को सर्च करते रहेंगे ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, चूंकि बी मौजूद नहीं है तो ये चलता रहेगा। तो इसका मतलब है जब कोई चीज मौजूद ना हो तो अगर मैं सिंपल सर्चिंग करूं तो मुझे मेरा जवाब नहीं मिलेगा, मतलब मैं बाहर भी नहीं आऊंगा। मुझे आंसर चाहिए यस या नो। ये बोलेगा भाई यस तो नहीं है लेकिन नो भी क्यों नहीं है, क्योंकि मैं तो कंप्लीट चले जा रहा हूँ, चले जा रहा हूँ, चले जा रहा हूँ। मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है? पॉइंट समझ में आ रहा है? एक इनफाइनाइट लैंग्वेज के अंदर अगर आप कोई ऐसी चीज सर्च करें जो कि मौजूद ना हो तो आपको जवाब नहीं मिलता और आप लूप से बाहर भी नहीं आ सकते क्योंकि आपका एरे कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। तो जो हमारा टॉपिक है उसका नाम क्या है? Finite automata. Finite automata क्या है? फाइनाइट ऑटोमेटा एक ऐसी चीज है, फाइनाइट ऑटोमेटा एक ऐसी चीज है जो कि फाइनाइट ऑटोमेटा एक ऐसी चीज है जो कि एक लैंग्वेज के लिए डिजाइन की जाती है, एक लैंग्वेज के लिए डिजाइन की जाती है फाइनाइट ऑटोमेटा। ये इनफाइनाइट चीज है। फाइनाइट ऑटोमेटा क्या चीज है? एक लैंग्वेज के लिए डिजाइन की जाएगी, एक लैंग्वेज के लिए डिजाइन की जाएगी। और जब आप उस पर कोई स्ट्रिंग इनपुट देंगे, फाइनाइट ऑटोमेटा पे कोई स्ट्रिंग इनपुट देंगे, स्ट्रिंग क्या है जो अभी आप बता रहे थे, A A A B whatever, जो भी स्ट्रिंग मतलब वर्ड, जो मैं वर्ड बार बार यूज कर रहा था, जो भी आप स्ट्रिंग इनपुट देंगे वो स्ट्रिंग इनपुट देने के बाद आपका फाइनाइट ऑटोमेटा इसको इनपुट लेने के बाद आपको ये बताएगा कि ये स्ट्रिंग इस लैंग्वेज से बिलोंग करता है या नहीं करता। मतलब वो आपको आंसर करेगा यस या नो, यस या नो। आंसर क्या करेगा? यस या नो। तो लैंग्वेज क्या है? इनफाइनाइट, उसके लिए मैं कोई फाइनाइट टाइप की चीज बना रहा हूँ, फाइनाइट ऑटोमेटा। तो ये वर्ड वहां से आया है फाइनाइट का। Is it clear? ये वर्ड वहां से आया है फाइनाइट ऑटोमेटा का।
सही है बेटा? ये वर्ड वहां से निकल के आया फाइनाइट ऑटोमेटा का, क्योंकि आप इनफाइनाइट लैंग्वेज के लिए कोई फाइनाइट टाइप की चीज बना रहे हैं, और जब फाइनाइट टाइप की चीज बन जाएगी तो आप उस पर स्ट्रिंग इनपुट देंगे, वो स्ट्रिंग इनपुट देने के बाद फाइनाइट ऑटोमेटा आपको ये बताएगा कि ये स्ट्रिंग इस लैंग्वेज से बिलोंग करता है या नहीं करता। अच्छा आखिरी बात सुन लीजिए, एक लैंग्वेज ये रही, एक लैंग्वेज मतलब एक लैंग्वेज ये रही एल वन, एक लैंग्वेज ये रही एल टू, तो ऐसी बहुत सारी लैंग्वेज है। हर लैंग्वेज के लिए फाइनाइट ऑटोमेटा अलग बनता है, हर लैंग्वेज के लिए फाइनाइट ऑटोमेटा अलग बनता है। ये मेरी आखिरी वाली बात समझ में आई? इसका मतलब ये नहीं है कि फाइनाइट ऑटोमेटा एक चीज है। आपने अगर सौ लैंग्वेज पढ़ी तो सौ फाइनाइट ऑटोमेटा बनाने पड़ेंगे आपको। अगर आपने पांच लैंग्वेजेस पढ़ी हैं तो पांचों के फाइनाइट ऑटोमेटा अलग होंगे। सही है बेटा? बिल्कुल होती है, इसीलिए हर लैंग्वेज अलग होगी तो उसका फाइनाइट ऑटोमेटा अलग होगा। ये एक जर्नल डायग्राम बनाई है मैंने। अब ये फाइनाइट ऑटोमेटा जैसे जैसे लैंग्वेज चेंज होती रहेगी ये फाइनाइट ऑटोमेटा चेंज होता रहेगा। Is it clear? कोई सवाल है तो पूछ लीजिए।